नमश्काराब देखरें नेक्स्स फिछोल आपके साथ मैं हूरी न चीनी वास्तु सास्त्र पेंग्शु इसे लाफिंग बुद्धा ने भाड़ते वास्त जगह बना लिया है। पर नकायि चाहिए allora रहा सकते हैं आपने पयारे अप्र चाहिएन वेकर माना कहां रखने से और कहां रखने से इसे परहिज करना चाहिए वासु सासर को अगर नियमों के अंसार ना रखा जाए तो इसके विपरित प्रफाव सामने आते हैं लाफंग गुद्धा करके मुख्य द्वार के ठीक सामने जमीन से कम से कम 30 इंच और जादा से जादा 32.59 की उचाई पर रखा जाता है मुख्य गेट के सामने लाफंग गुद्धा इसलिए रखता है ताकि घर में किसी के घुसने पर सबसे पहली नाजर उसकी लाफंग गुद्धा पर जाए ऐसा होने से उस वेक्ति के साथ आई नागारात्म गुद्धा मुख्य दरवाजे पर ही खत्म हो जाती है नागारात्म कुच्छा घर के अंदर प्रविश नहीं कर पाएगी घर के मुखे गेट के सामने नहीं रख सकते तो इसे पूरा देशा जहां से सूर्य देता होता है वहां भी रख सकते है इसके लावा लाफिंग बुद्धा को सौभागे का परतीक माना जाता है इसलिए इसे घर के कुछ इस्थानों पर रखने से पहले ज़र्वी बाते ध्यान रखें इसे घर के कुछ इस्थान से किचेन, डाइनिंग एरिया, बैडरोम या टायरेट आदी के आसपास विल्कुल न रखें, ऐसा करने से घर का वास तो खराब हो सकता है लाफिंग बुद्धा को रखने से कई तरह की आतिक समझाएं जेलनी पर सकती है इस बात का भी ठ्याना कि इसे सीथे जमीन पर न रखें अगर आपको हमारे जानकर इच्छी लगी हो तो कमन करके जब बताएं वीडियो को लाइक और शेयर करना न आप दूले और हमारे आने वाले वीडियो इसके ब्रेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकन दबाना न आप दूले